खुद की हस्ती को अगर कुछ मर्तबा चाहे कि दाना खाक में मिलकर गुले गुलजार होता है। मिटा दे खुद की हस्ती को अगर कुछ मर्तबा चाहे। अगर कुछ तुम प्राप्त करना चाहते हो, ऊंचा उठना चाहते हो, तो अपने अहंकार को क्या करो, मिटा दो। आत्मा में मैंपन करो, इस शरीर आदि में झूठी चीजों में मैंपन मेरापन न करो। दाना जो है खाक में मिट्टी में जब मिलता है, बरगद का जैसे बीज है, ये मिट्टी में पृथ्वी में मिलेगा तो अंकुर होकर के पौधा होकर के महान वृक्ष बन जाता है। कि दाना खाक में मिलकर गुले गुलजार होता है। पीपल का बीज हो कितना छोटा है, लेकिन अपने अस्तित्व को छोड़ खत्म कर देगा, अहंकार को खत्म कर देगा, मिट्टी के साथ एक हो जाएगा, तो क्या होगा, वो अंकुर होकर पौधा होकर के महान वृक्ष बन जाता है। फिर लाखों बीज उससे तैयार होते हैं। मिटा दे खुद की हस्ती को अगर कुछ मर्तबा चाहे कि दाना खाक में मिलकर गुले गुलजार होता है। कहीं मैला दिखाई दे तो या मिट्टी से ढक दो या वहां से हट जाओ। लकड़ी लेकर के उसको कई जगह बिखेरना फैलाना ठीक नहीं है। कहीं कुछ खराब चीज दिखाई दे, किसी की निंदा सुनो तो उस निंदा को सुन करके कई जगह कहते ना फिरो, अपना बहुमूल्य समय नष्ट न करो। सावधान हो जाओ कि अमुक आदमी में ये दोष है, हम में नहीं ये दोष आ जाए। वो आदमी पिछल करके गिर गया, सावधान हो जाओ कि हम न गिरे। तो किसी की निंदा न करते फिरो, दूसरे के दिमागों में उसको न पहुंचाओ कि वो ऐसा है वैसा है। ट्रेन में बस में तुम चढ़ते हो, बहुत से अपरिचित आदमी भी मिलते हैं, कोई कोई आदमी मिलता है, आइए आइए बैठिए, खसक जाता है, बैठा लेता है। और कोई कोई आदमी कहता कि नहीं, हम अपने आदमी के लिए जगह रखे हैं, आपको नहीं बैठने देंगे। तो क्या सोचना चाहिए कि पूर्व जन्म में तुम जिसको सुख दिए हो सुख लौटाएगा, और किसी को दुख दिए हो तो वह दुख लौटाएगा। केवल मिलने की देरी है। यात्रा में भ्रमण में ऐसा आप लोगों को भी अनुभव होगा। कोई कोई अपरिचित आदमी बहुत आदर करने लगते हैं, और कोई कोई जो होता है अपरिचित आदमी, और उससे मिलते ही मिलते में क्या होता है, नफरत हो जाती है, उसे मालूम होता है कि बैर हो जाएगा। ममेति बध्यते जंतु निर्ममेति विमुच्यते, मेरा मेरा कह करके जंतु जो है फंस जाता है, बंध जाता है, और मेरा कुछ नहीं है, मेरा कुछ नहीं है ऐसा समझ करके निकल जाता है, मुक्त हो जाता है। मेरा मेरा करके फंसोगे और मेरा कुछ नहीं है ऐसा यदि हो गया बोध तो मुक्त हो जाओगे। शरीर मैं हूं, शरीर मेरा है ऐसा रखोगे, संसार की चीजें हमारी है तो फंसोगे। और आत्मा में मैंपन हो गया, मैं आत्मा हूं तो सारे बंधनों से मुक्त हो जाओगे। न दृश्यते खलु कश्चिद उपाय सर्वलोक परितोष करो जा, सर्वथा स्वहितमाचरणीयम किम करिष्यति जनो बहुजल्प।
न दृश्यते खलु कश्चिद उपाय, ऐसा कोई भी उपाय नहीं देखा जा रहा है कि उससे सब लोग संतुष्ट हो जाएं। सब लोग संतुष्ट नहीं होंगे। कोई भी आप कर, काम करके देखो, कुछ ना कुछ विरोधी तैयार हो जाएंगे। सबकी बुद्धि एक ढंग की नहीं है, सब एक ढंग से नहीं न सोचेंगे। न दृश्यते खलु कश्चिद उपाय सर्वलोक परितोष करो जा, ऐसा कोई उपाय नहीं जिसकी सब लोग संतुष्ट हो जाए। इसलिए सर्वथा स्वहितमाचरणीयम, इसलिए जिसमें अपना हित हो दूसरे का भी हित हो, भला हो, ऐसा आचरण व्यवहार करना चाहिए। किम करिष्यति बहु जनो बहुजल्प, किम करिष्यति जनो बहुजल्प, बहुत बोलने वाले, निंदा करने वालों से हमको क्या लेना देना है, हमको कुछ परवाह उनकी नहीं करनी है, हमको अच्छा काम करना है। कोई आदमी था, जा रहा था घोड़ा पर, एक लड़का छोटा उसके साथ में था, बूढ़ा चढ़ा था घोड़े पर, लड़का पैदल चल रहा था। रास्ते में लोग क्या कहते हैं कि देखो बूढ़ा अपने चढ़ा है घोड़ा पर और लड़के को पैदल चला रहा है। कुछ आगे बढ़ा बूढ़ा, लड़के को चढ़ा दिया घोड़ा पर, अपने पैदल हो गया। आगे बढ़ा, कुछ दूसरे गांव वाले कुछ कहने लगे, देखो ना लड़का चढ़ा है घोड़ा पर, बूढ़ा जो है पैदल चल रहा है। बूढ़ा जो था वो आगे बढ़ा, आगे दोनों चढ़ गए उस पर घोड़ा पर, लड़का भी चढ़ गया और बूढ़ा भी चढ़ गया। लोग क्या कहते हैं गांव वाले, देखो ना घोड़ा पर दोनों बैठ करके घोड़ा को दुख दे रहे हैं, इसकी पीठ को, पीठ पर दो दो आदमी चढ़े हुए हैं, कितना इसको घोड़ा को कष्ट होता होगा। दोनों उतर गए। आगे बढ़े तो लोग क्या कहते हैं, देखो घोड़ा रहते हुए भी ये दोनों पैदल चल रहा है। तो जनता जो है, मनुष्य जो है, कई तरह के मिलेंगे, कई तरह के वक्तव्य देंगे, इसलिए जिसमें अपना हित हो वही काम करना चाहिए।